स्वागत आप सबों का हमारे YouTube channel bihareducationhub पे। देखिए, आज मैं आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूं, जो कि ये क्वेश्चंस मेरे द्वारा नहीं, मार्केट में किसी गैस पेपर के द्वारा नहीं लाया गया है, ये बल्कि बिहार सरकार के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया गया है और इसी को ये जो जारी किया जारी किया गया है, इसी का मैं आपके सामने में आंसर कराने का प्रयास कर रहा हूँ। आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे है इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023 एनुअल एग्जाम के लिए है, ये मॉडल पेपर है आपका और यहाँ पे आपके 100 नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे। और नीचे में परीक्षार्थियों के लिए दिशा निर्देश दिया गया है, आप इस निर्देश को भी भली भांति देखने का प्रयास करेंगे। ओके, तो चलिए हम लोग समय ना गवाते हुए हम लोग डायरेक्ट जो है क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि आपका क्वेश्चंस क्या है। ये आपका थोड़ा सा दिशा निर्देश है बच्चों के लिए, स्टूडेंट के लिए। लघु उत्तरीय प्रश्न किस प्रकार के रहेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में दिया गया, दो अंक निर्धारित किया गया है। इसमें पंद्रह प्रश्नों का आपको उत्तर देना है, यानी कि तीस लघु में पंद्रह ही देना है, आपको ध्यान रखना है। इस खंड में आठ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी हैं, प्रत्येक प्रश्न के लिए पांच अंक हैं और आठ में से आपको चार के आंसर करने हैं, यानी कि क्वेश्चंस जो है रहेंगे एक सौ और हंड्रेड परसेंट में आपको फिफ्टी परसेंट का जो है कि जवाब देना है, यानी कि सौ क्वेश्चन रहेंगे तो पचास का देना है, आठ क्वेश्चन रहेगा तो चार के देना है, तीस क्वेश्चन रहेंगे तो पंद्रह का देना है। ओके, ये आप लोग कंफर्म हो जाइए, किसी भी प्रकार की कोई समस्या इसमें नहीं होनी चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या कहता है। देखिए यहाँ पे सेक्शन ए में लिखा हो गया है आपसे, प्रश्न संख्या एक से सौ तक में प्रत्येक प्रश्न के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से कोई एक सही होगी और आप जो सही होगा उसको ओ एम आर उत्तर पुस्तिका पर आप चिन्हित करेंगे और सौ प्रश्नों में मात्र और मात्र पचास प्रश्न के उत्तर आपको देने हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूं, आपके स्क्रीन पे देख सकते हैं आ चुका है कि उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था थी। तो देखिए ये जो दलीय व्यवस्था थी ना भारत में, खास करके यहाँ पे एक दलीय व्यवस्था थी यहाँ तक। चूंकि वर्तमान में देखा जाए तो वर्तमान में तो बहुदलीय व्यवस्था है, एक दलीय यहाँ पे थी क्योंकि आज़ादी से लेके उन्नीस सौ सड़सठ तक सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस का दबदबा रहा था, इसलिए जो है ऐसी बातें कही गई है। ओके, दूसरा क्वेश्चन से देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन से आपके सामने में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा किस प्रकार के समाजवाद को अपनाया गया था? तो यहाँ पे ब्रिटेन का लोकतांत्रिक समाजवाद जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा अपनाया गया था। अगर गांधी का सर्वोदय की बात करेंगे तो ये भारतीय राजनीतिक पार्टी जो भाजपा है, भाजपा के द्वारा, भारतीय जनता दल जो है उनकी द्वारा ये अपनाया गया था गांधी का सर्वोदय। ओके, नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। तीन नंबर में देखते हैं क्या क्वेश्चन है आपका। तीन नंबर में भारत के किस राज्य में कम्युनिस्ट पार्टी को सत्ता में आने का सबसे पहले अवसर कब मिला था, ये पूछा गया है कम्युनिस्ट पार्टी के बारे में। तो ये जो यहाँ पे आए थे दो नंबर में पहला आम चुनाव के बाद नहीं, ये आए थे उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे चुनाव के बाद आए थे, इसलिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही बी आंसर सही हो जाएगा तीन का। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं चार नंबर में, और चार नंबर का क्वेश्चन से देखते हैं। चार में कहता है भारत के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन हुए थे? तो प्रथम गैर कांग्रेसी की बात अगर आती है, ये आपके मोरारजी देसाई थे, ये आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग कि निम्नलिखित में किसे वामपंथी पार्टी की कोटि में रखा जा सकता है। देखिए वामपंथी पार्टी किसको कहते हैं? तो वामपंथी पार्टी वैसी पार्टियों को कहा जाता है कि जो जो है अचानक जो है जो पुरानी व्यवस्था आ रही है उसको अचानक वो परिवर्तन करना चाहते हैं, चाहे वो क्रांति के माध्यम से हो या फिर अचानक हो, तो वो परिवर्तन चाहते हैं, नया चाहते हैं। तो ये करने वाले थे आपका समाजवादी पार्टी के थे, कोटि में रखा जा सकता है। समाजवादी पार्टी हो गया, बहुजन समाजवादी पार्टी हो गया, आ, कम्युनिस्ट पार्टी हो गई, ये सब जो जितने भी मैंने पार्टी का नाम बोला ये सभी के सभी वामपंथी पार्टी के कोटि के थे। नेक्स्ट है संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए प्रारूप समिति के अध्यक्ष यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष जो थे ये आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ये आपको ध्यान में रखनी है, काफी बार क्वेश्चन आ चुका है इनके बारे में। संविधान के निर्माता, प्रारूप समिति के अध्यक्ष, इन सबों को आपको ध्यान में रखना, यानी कि अंबेडकर को पढ़ना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? तो देखिए वर्तमान में अगर बात की जाए तो छह मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। पहले सात था, लेकिन संपत्ति के अधिकार को निकाल दिया गया है और संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार के अंतर्गत रखा गया है। आपको मैं बता देता हूं। तो राइट आंसर आपका जो मौलिक अधिकार है आपको छह अभी प्रदान की गई है, इसलिए छह जो है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से किस दिन अपनाया गया था? तो देखिए यहाँ संविधान की बात की गई है, आज़ादी की नहीं की गई है। तो संविधान जो अपनाया गया था आपका 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। ये जो अपनाया गया था इसी के शुभ अवसर पे हम लोग क्या करते हैं, आए प्रत्येक वर्ष जो है 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाने का प्रयास करते हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, संविधान के किस भाग को जर्मनी से लिया गया है? तो देखिए यहाँ पे जर्मनी से किसको लिया गया है ये बताने का आपको मैं प्रयास करूंगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं ये तो सबको पता है कि आयरलैंड से लिया गया है, आयरलैंड से लिया गया है। ओके, अगर मौलिक कर्तव्य की बात की जाए तो ये मौलिक कर्तव्य रूस से ली गई है। और मूल अधिकार की बात की जाए ये संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है। ओके, तो आपका ऑप्शन क्या बच जाता है, एक ही बच जाता है, राष्ट्रपति के संकटकालीन अधिकार will be the right answer हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है, ये पूछा गया है आपसे। तो देखिए तृतीय भाग में जो है ना संविधान के मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। और इसमें मैं बता देता हूँ, ये अनुच्छेद जो अगर अनुच्छेद अगर कभी इस प्रकार से पूछ जाए तो अनुच्छेद जो हो जाएगा आपका 12 से लेके 35 अनुच्छेद के बीच में इसका वर्णन है, आपको याद रखना है। आपको मैं एक चीज और बता देता हूँ, ये तृतीय जो भाग है, इस तृतीय भाग को जो है ना क्या बोला जाता है, मूल अधिकारों का जन्मदाता भी बोला जाता है। अगर कभी क्वेश्चन आ जाए कि मूल अधिकारों का जन्मदाता किस भाग को कहा जाता है, तो ये तृतीय भाग को कहा जाता है। या फिर भारत का अधिकार पत्र, भारत का अधिकार पत्र जो है किस भाग में वर्णित है, ये तृतीय भाग में वर्णित है। या किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद आपका क्या हो जाएगा, 12 से लेके 35 तक में। ये आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, इर्द गिर्द की जानकारी रखना आपको काफी जरूरी है, ये अभी आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट है, भारत में एकल नागरिकता का विचार जो है किस देश से लिया गया है। देखिए यहाँ पे एकल नागरिकता के बारे में क्या गया, मतलब एक नागरिकता के लिए संबंधित है। तो देखिए चूंकि हम लोग ब्रिटेन से काफी प्रभावित हुए थे, इसलिए आपका एकल नागरिकता का विचार जो है <clears throat> ये मतलब लिया गया था। भारत में कितने राज्य द्विसदनात्मक व्यवस्था का है? देखिए द्विसदन, द्विसदन देखिए ये आपको जैसे हम लोग लोकसभा और राज्यसभा होता है, उसी प्रकार से राज्यों में भी होती है विधानसभा और विधान परिषद। ओके, आपको याद रखना है। तो हमारे देश में जो है विधान परिषद और विधानसभा मात्र छह राज्यों में है, ये आपको रखना है। और कौन कौन से में है मैं बता देना चाहता हूँ। पहला देखिए इंग्लिश में मैं लिखता हूँ यहाँ पे शॉर्ट में, आंध्र प्रदेश हो गया, दूसरा महाराष्ट्र हो गया, तीसरा कर्नाटक हो गया, चौथा तेलंगाना हो गया, यहाँ पे कर्नाटक हो गया। ओके, कर्नाटक हो गया, तेलंगाना हो गया, इसके बाद बिहार हो गया और एक यूपी हो गया। यानी कि ये छह जो है ना आपके क्या है, द्विसदनात्मक व्यवस्था के अंतर्गत आते हैं, याद रखना है। क्या क्या, आंध्र प्रदेश हो गया, एम से महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका हो गया, तेलंगाना हो गया, बिहार हो गया और यूपी हो गया, यानी कि उत्तर प्रदेश हो गया। ओके, नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। कहता निम्नलिखित में से किस राजनीतिक पार्टी का उदय इंडिया अगेंस्ट करप्शन आंदोलन से हुआ है? देखिए इंडिया अगेंस्ट करप्शन जो आंदोलन है हाल ही में चला था, आप लोगों को भी याद होगा, अगर आप लोगों की याददाश्त मजबूत होगी तो मैं बता देना चाहता हूँ कि जब दिल्ली में अन्ना हजारे और अरविंद केजरीवाल, किरण बेदी, मतलब ऐसे महालोग महापुरुष जो थे क्या किए थे, धरना दिए थे, यही मतलब करप्शन के विरुद्ध इन्होंने आंदोलन किया था। इसके बाद ही पार्टी उभर के आई थी आपका आप, इसलिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, B will be the right answer हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। कहता है भारत में पहली महिला राज्यपाल कौन थी? देखिए पहली महिला राज्यपाल की बात आती थी आपके सरोजिनी नायडू थे, लेकिन यहाँ पे सब प्रथम दिया हुआ है। एनी बेसेंट भी कहीं ना कहीं प्रथम थी, सुचेता कृपलानी भी प्रथम थी, विजया लक्ष्मी भी प्रथम थी, लेकिन एनी बेसेंट आपको पता है कि ये कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्षता रही होगी, कौन रही थी? Annie Besant. अगर सुचेता कृपलानी की बात करते तो ये कैबिनेट मंत्री पहली महिला थी जो कैबिनेट मंत्री में थी। और विजया लक्ष्मी पंडित, देखिए ये विजया लक्ष्मी पंडित है ना, पंडित जवाहरलाल नेहरू की ये बहन थी, ओके। और ये जो थी ये, ये संयुक्त राज्य जो हम लोग देखते हैं संघ, उसमें भी जो है कि ये अपना योगदान दे चुकी हैं विजय लक्ष्मी पंडित के बारे में। ये कभी सोच, सॉरी मैं आपको बता दूं यहाँ पे थोड़ा सा मिस हो गया है। सुचेता कृपलानी जो थी ना, ये थी आ, पहली महिला मुख्यमंत्री थी, याद रखिएगा आपको, पहली महिला मुख्यमंत्री, यहाँ सॉरी थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, पहली महिला मुख्यमंत्री थे यूपी की ये। और विजया लक्ष्मी पंडित ये कैबिनेट मंत्री थी, पहली कैबिनेट कैबिनेट मंत्री यही बनी थी। थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, आप लोग ध्यान रखना, ओके। चलिए पंद्रह नंबर में चलते हैं। किस देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है? तो ये तो भारत है, आपको पता ही होगा, इसमें से कहीं भी कोई समस्या आपको नहीं होगी। तो अब देखिए यहाँ पे भारत है तो क्यों भारत है, तो यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे चार सौ अड़तालीस जो है अनुच्छेद हैं, ओके। उसके बाद देखिए पहले 22 भाग था, लेकिन अब क्या हो गया, 25 भाग हो गया है, और 12 जो है आपके क्या हो जाएंगे, अनुसूचियां हैं। तो इन सबों को अगर आप गहन अध्ययन कीजिएगा सबसे बड़ा हो जाता है, इसलिए भारत आपका राइट आंसर हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की पहली महिला अध्यक्षता कौन रही थी, ये आपको बताना है। देखिए यही क्वेश्चन है, यहाँ पे मैंने बोला था ना अभी जस्ट पहले, विजयालक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र संघ में भी अपना योगदान दे चुकी है, तो सोलह का राइट आंसर आपका यही होगी, विजयालक्ष्मी पंडित होगी, जो पहली महिला अध्यक्षता थी, याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा के रूप में जाना जाता है? ये सबको पता है, ये प्रस्तावना जो है आपका जाना जाता है। नेक्स्ट है, किस प्रधानमंत्री ने मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू किया था? ये थे प्रधानमंत्री आपका वीपी सिंह, और मंडल आयोग के तहत ही पिछड़ा वर्ग को आरक्षण प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट है, एक सौ तीनवां संविधान संशोधन प्रदान करता है, ये प्रदान करता है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को आरक्षण देने का काम करता है, जिसमें अगर आप साधारण या फिर साधारण परिवार से हो या फिर आप उच्च वर्ग के हों, लेकिन आपका आ, आर्थिक स्थिति कमजोर है तो आप जो है आरक्षण के हकदार हैं। आ, ये दस परसेंट का आरक्षण जो है ऑटोमेटिक मिला हुआ है, मतलब सरकार के द्वारा ये एक सौ तीनवां संविधान किया गया था। नेक्स्ट है बीस नंबर में कहता विकास के साथ न्याय किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? ये चौथी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था कि विकास जो है हम लोग क्या करें, अधिक से अधिक करना सुनिश्चित करेंगे ताकि देश का तरक्की हो सके और हम अन्य देशों की तुलना में खड़े हो सके। ये इनका मुख्य मकसद था, विकास के साथ न्याय का। कहीं भी किसी भी क्षेत्र में हम लोग अलग ना रहे। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे, ये पूछा गया है। तो देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ये आपके उप प्रधानमंत्री थे, प्रथम उप प्रधानमंत्री पूछा गया है। तो 21 का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी जो है बिल्कुल ही सही होगा। प्रथम प्रधानमंत्री तो सबको पता है, मुंह मुंह में है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। नेक्स्ट है, कौन सा संविधान संशोधन नगरीय स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। देखिए यहाँ पे नगर है तो ये चौहत्तरवां हो जाएगा, अगर गांव वाला रहता ग्रामीण तो ये तिहत्तरवां होता, याद रखना है यहाँ, लेकिन यहाँ पे राइट है आपका बी। नेक्स्ट है, भारत में पहला नगर निगम स्थापित हुआ था। देखिए तो भारत में पहला नगर निगम जो है सोलह सौ अठासी ईस्वी में स्थापित हुआ था। ये भी मद्रास जो है नगर निगम के रूप में जाना गया था, तो मद्रास में ही यह पहला नगर निगम हमारा स्थापित हुआ था भारत में। ओके, नेक्स्ट है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है, ये पूछा गया आपसे। तो राज्यसभा का सभापति आपका कौन होगा, तो उपराष्ट्रपति होते हैं, ये आपको याद रखना है। ये सब जो है ना, आ, मतलब एक प्रकार का क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है जो आपको जानना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, 25 नंबर में चलते हैं। 25 का क्वेश्चन आगे है कि किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है 25 नंबर में। तो देखिए संसद को संबोधन करने का अधिकार जो है ना राष्ट्रपति को रहता है, याद रखिएगा किसको रहता है, राष्ट्रपति को रहता है, लेकिन इसमें राष्ट्रपति ऑप्शन है नहीं, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अच्छा बेटा जा रहा है, चलिए अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में देखते हैं क्या हो जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर होगा महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड या फिर जम्मू कश्मीर। देखिए ये काफी फेमस चला हुआ था अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर। तो अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जो है जम्मू कश्मीर से संबंधित है, आपको याद रखना है। छब्बीस का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। देखिए क्वेश्चन से काफी हैं, सौ क्वेश्चन का मॉडल सेट बना हुआ है, इसलिए मैं थोड़ा सा तेज करता हूँ ताकि जल्दी जल्दी जो निपटाया जा सके। कहता है किसकी सलाह पे किसी राज्य के विधान परिषद को समाप्त किया जा सकता है, तो ये विधानसभा के द्वारा जो है समाप्त किया जा सकता है, आपको ध्यान में रखनी है। ओके, नेक्स्ट है धन विधेयक जो है प्रस्तुत किया जाता है। धन विधेयक जो प्रस्तुत किया जाता है ये मात्र और मात्र लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है किस संस्था के पास संविधान की व्याख्या करने का अधिकार होता है। तो व्याख्या करने की अगर बात की जाए तो ये व्याख्या करने का अधिकार संसद के पास होता है। उनतीस का आपका क्या राइट हो जाए, सॉरी ये गलती हो गया, संस, संस्था किस संस्था के संविधान की व्याख्या करिए, सर्वोच्च न्यायालय को जाता है। ओके, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट है उनतीस के बाद तीस में कहता है पंचायती राज शामिल है। पंचायती राज किसमें शामिल है, केंद्र राज्य में या फिर समवर्ती में। तो राज्य सूची में ये क्या है, आ, शामिल किया गया पंचायती राज को। कहता है राज्यसभा धन विधेयक को कितने दिनों तक रोक सकती है, तो ये चौदह दिनों तक ये रोक सकती है, आपको याद रखना है। लेकिन बाद में जब राज्यसभा चौदह दिन के बाद जो है वो नहीं रोक सकती, ऑटोमेटिक उसको पारित माना जाता है, ओके माना जाता है। ओके, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी समिति राजनीतिक राजनीतिक के अपराधीकरण के अध्ययन के लिए गठित की गई थी? तो ये वोहरा समिति थी जिन्होंने इसका गठन किया गया था। नेक्स्ट है, चुनाव के लिए आदर्श आचार संहिता कौन जारी करता है? तो यह संसद, राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, चुनाव आयोग। ये चुनाव आयोग जो है आचार संहिता को लागू करने का काम करती है। शून्यकाल संबंधित है। देखिए शून्यकाल किससे संबंधित है? तो ये आ, संसद से या न्याय से है, न्यायालय से, लेकिन नहीं, ये संसद से संबंधित होता है शून्यकाल। और शून्यकाल कहते किसको है? देखिए जब प्रश्नकाल खत्म हो जाता है तो प्रश्नकाल के बाद जो आ, जो है उसको शून्यकाल कहा जाता है। याद रखना आपको, संसद के दोनों सदनों के प्रश्नकाल के ठीक बाद क्या हो जाता है, शून्यकाल शुरू होता है। तो ये शून्यकाल जो था ना बारह से बारह से जो है एक पहले चलता था एक बजे तक, लेकिन वर्तमान में ये एक बजे से कितना हो गया है, दो बजे हो गया है। ये आपको ध्यान में रखना। वर्तमान में क्या हो गया, एक बजे से दो बजे तक ये चलता है। ये वर्तमान में मैं लिख रहा हूँ, वर्तमान में। ओके, तो चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं कि क्या है। कहते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? जस्ट वेट, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। कहते हैं कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? 35 में हम लोग चलते हैं। 35 का राइट आंसर होगा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। इसलिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पंचायती राज व्यवस्था का सबसे महत्वपूर्ण स्तर कौन सा है? देखिए पंचायती राज व्यवस्था में जो है ना ये भी स्तर है, ये भी तीनों स्तर है, लेकिन तीनों में से महत्वपूर्ण पूछा गया है तो आपका क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल ही सही आंसर होगा। ऐसे देखा जाए तो तीनों का रोल है, लेकिन सीनियरिटी की बात आती है तो जिला परिषद सीनियर हो जाती है, इसलिए हम लोग ऑप्शन ये कर सकते हैं। हाँ, अगर पूछा पंचायती राज व्यवस्था का कौन सा स्तर है तो हम लोग सभी स्तर दे सकते थे। नेक्स्ट है सैंतीस में, निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायती राज संस्थाएं नहीं है? पंचायती राज संस्थाएं मिजोरम में आपका नहीं है, और मिजोरम के साथ साथ मेघालय और नागालैंड में भी नहीं है, ये याद रखना है। मेघालय और नागालैंड में भी पंचायती राज संस्था नहीं है, याद रखना। ओके, चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अड़तीस में देखते हैं भारत में अंतिम रेल बजट कब पेश किया गया था? ये कब पेश किया गया था ये बताना है आपको। ये 2016 में पेश किया गया था, इसके बाद ये पेश ही नहीं किया गया है, रद्द कर दिया गया था शायद। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार आपको 10 दिसंबर को मनाया जाता है, ये ध्यान में रखना। ओके, नेक्स्ट है भारत में चुनाव आयोग का गठन कब हुआ था? देखिए चुनाव आयोग का गठन कब हुआ था ये आपसे पूछा गया है। तो चुनाव आयोग का गठन किया गया था 1950 में। और भी इस भी चलते हैं तो 25 जनवरी जो है 25 जनवरी 1950 को गठित किया गया था और इसी 25 जनवरी को हम लोग मतदाता दिवस भी मनाते हैं, आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका दो वर्ष होता है, प्रत्येक दो वर्ष में ये क्या होता है, चेंज होते जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ की एजेंसी नहीं है? तो देखिए एजेंसी डब्ल्यू टी ओ एजेंसी है, डब्ल्यू एच ओ भी एजेंसी, यूनेस्को भी है, यूनिसेफ आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये नहीं है। ओके, नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक में आ, वर्ष में कितनी बार होती है? देखिए इसकी जो बैठक होती है कम से कम एक बार आपको करना ही करना है। ओके, राइट आंसर आपका इसलिए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्न में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? देखिए अभी विधान परिषद के बारे में मैंने पूरा डिटेल पढ़ाया था कि यूपी भी है, बिहार भी था, कर्नाटक भी था, राजस्थान नहीं था, इसलिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट है पहला गुट निरपेक्ष सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये बेलग्रेड में हुआ था। ये काफी बार क्वेश्चन रिपीटेड है, आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है भारत की संसद में शामिल है, कौन है शामिल संसद में? केवल लोकसभा है, राज्यसभा है, आ, या फिर केवल लोकसभा राज्यसभा। ये देखिए ये तीनों हो जाएगा, डी, लोकसभा भी है, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों हो जाएगा, इसलिए छियालीस का डी आंसर हो जाएगा। किस संविधान संशोधन के द्वारा जो है संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया है? तो मौलिक कर्तव्य जो जोड़ा गया 47 का, ये बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो किया गया था, आपको ध्यान में रखना है। ओके, नेक्स्ट है लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश कब बना? <coughs> काफी यह प्रचलित हुआ था जिस समय तीन सौ इकहत्तर को हटाया गया था, तो ये समय था आपका 2019। नेक्स्ट है शीत युद्ध के दौरान शक्ति के कितने केंद्र थे? तो शक्ति के दो केंद्र थे, पहला केंद्र अमेरिका था, दूसरा सोवियत संघ था। ओके, जस्ट वेट, चलिए ओके नेक्स्ट चलते हैं उनचास के बाद पचास की ओर। पचास में देखते हैं भारतीय संघीय व्यवस्था में कितने, किसे अधिक शक्ति प्राप्त है? देखिए केंद्र को शक्ति अधिक प्राप्त है और राज्यों को कम है। ओके नेक्स्ट है सुरक्षा परिषद के कितने अस्थायी सदस्य हैं? देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी इजी भी क्वेश्चन है। अस्थायी कितने हैं? दस है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन एक गुट निरपेक्ष आंदोलन से संबंधित नहीं है? सुकर्णो तो संबंधित थे, टीटो भी थे, नेहरू भी थे। राइट आंसर आपका अराफात हो जाएगा बी। नेक्स्ट है वैश्वीकरण का सामान्य अर्थ क्या होता है? तो देखिए वैश्वीकरण का सामान्य अर्थ जो होता है एकीकरण होता है, आपको ध्यान में रखनी है। ओके काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वैश्वीकरण। दलित पैंथर्स नामक संगठन की स्थापना इनमें से किस राज्य में हुई थी? दलित पैंथर्स याद रखिएगा आपको ये महाराष्ट्र से संबंधित है। महाराष्ट्र में ही आ, जो झुग्गी झोपड़ियों में रहते थे, निवास करते थे और वहाँ के जो भी निम्न जाति के लोग थे, वहाँ के जो युवा थे, उन्होंने काफी जोर शोर से अपना आ, मांग रखे थे। और उनका क्या मांग था कि मुझे जो है समाज में सम्मान नहीं मिल रहा है, मुख्य धारा से नहीं जोड़ा जा रहा है, इसको लेके दलित पैंथर्स के जो युवा युवा थे ना, उन्होंने ये जोरदार आंदोलन किया था महाराष्ट्र में। ओके नेक्स्ट है कांग्रेस के युवा तुर्क के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये होते हैं चंद्रशेखर के रूप में जाना जाता है।
पापा पापा क्रीम बिस्किट खा लो।
अच्छा जाइए खाइए।
नेक्स्ट है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी किस दल के नेता थे? देखिए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बच्चे भारतीय जनसंघ, भारतीय साम्यवादी दल या फिर सोशलिस्ट पार्टी या फिर स्वतंत्र पार्टी के थे। तो ये भारतीय जनसंघ के थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, याद रखना आपको, ओके। नेक्स्ट है 1956 में भारत में राज्यों के पुनर्गठन का आधार क्या था? ये तो काफी इजी क्वेश्चन है, काफी इसमें बवाल भी हुआ था और बवाल को लोग भूलते नहीं है, उसको बकते रहते हैं, तो बकते रहते हैं तो भाषा हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है भारत में कुल कितने संघ शासित प्रदेश हैं? तो आपको संघ शासित प्रदेश कितने हैं? 9 हो जाएंगे, याद रखना है। और राज्यों की संख्या अभी कितनी है? 28 हो जाएगी, ओके। नेक्स्ट है तृतीय पंचवर्षीय का अवधि क्या थी? तृतीय पंचवर्षीय योजना का 61 से 66 था, यानी कि डी आपका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सर्वप्रथम बिहार राज्य ने महिलाओं को पंचायतों में 50% का आरक्षण दिया था। ये सबसे पहले देने वाले थे आपके बिहार ही थे, आपको घबराना नहीं क्योंकि आप बिहार के ही जबरदस्त नागरिक हैं। तेलंगाना आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? तो आपको बता दूं तेलंगाना आंध्रा से संबंधित है। यहाँ के लोग ना काफी मतलब ये समझ में नहीं आता है यहाँ के लोगों का फंडा, आ, जरा सा लोगों को जमा करते हैं और चाहते हैं कि अलग ही कर दें, मतलब भारत अलग खंड खंड होते जा रहा है और यही खंड खंड होते गया था प्राचीन काल में ही, जिसका विदेशों ने विदेशी विदेशों ने काफी क्या किया था, इसे लूटा था, खसूटा था, लेकिन फिर भी हम लोग क्या होते जा रहे हैं, टुकड़े में बदलते जा रहे हैं। कहाँ 18-20 राज्य थे और अभी 28-30 में चले गए हैं, तो ये क्या फंडा है, ये तो समझ में नहीं आता है। अब देखिए आगे आने वाले दिनों में क्या ये 28 से 30 होने वाला है या 40 होने वाला है, ये तो समय ही बताएगा। हम लोग बने रहते हैं अपने चैनल पे, खैर जो होगा होना ही है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं? देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश की संख्या कितनी होती है? 15 होती है, याद रखना है आपको। कहता है दूसरी दुनिया से क्या मतलब है? दूसरी दुनिया कम्युनिस्ट देशों से मतलब है, मतलब ये जितने भी साम्यवादी देश के है ना, इनको दूसरी दुनिया कहा गया है, आपको याद रखना है। तीसरी दुनिया तो अविकसित को कहा गया, पहली दुनिया तो विकसित ही है, हमेशा पहला दुनिया मस्त ही रहता है। नेक्स्ट है संविधान ने किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया था? तो हिंदी को दिया था। काफी इजी क्वेश्चन है, कहीं कुछ रुकावट नहीं है। नवनिर्माण आंदोलन का नेतृत्व कौन किसने किया था? तो जयप्रकाश नारायण ने किया था। ये बिहार से भी संबंधित है, आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ का व्यापार एवं विकास सम्मेलन की स्थापना कब हुई थी? 66 नंबर में ये पूछा गया है। ये 1964 ईस्वी में सम्मेलन की स्थापना हुई थी, आपको याद रखना है। चलिए 66 के बाद हम लोग चलते हैं, योजना आयोग के अध्यक्ष रूप में कौन कार्य करता है? देखिए ये टेंथ का क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री इसका कार्य करता है योजना आयोग का, लेकिन योजना आयोग बदल के अभी क्या हो गया, नीति आयोग हो गया है, याद रखना, ओके। लेकिन फिर भी नीति आयोग में भी अध्यक्ष का कार्य प्रधानमंत्री ही करते हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है निम्न से कौन सा दक्षिण एशियाई देश जो है धर्मनिरपेक्ष राज्य नहीं है?
तो देखिए धर्मनिरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष राज्य नहीं है आपका भूटान हो जाएगा, एक श्रीलंका है। ये दोनों ने क्या किया है, अपना धार्मिक सॉरी आधिकारिक रूप से जो है ना घोषणा कर दिया है कि हमारे राज्य में आ, क्या है, यहाँ धर्म से ही आपको काम चलाना पड़ेगा, किसी अन्य धर्म को किसी का कोई एंट्री नहीं किया जाएगा, ना ही आपको मानना पड़ेगा। तो भूटान और एक श्रीलंका है, याद रखिएगा। ओ क्या हो गया, वन सेकेंड वन सेकेंड, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। चलिए। चलिए हम लोग आ गए फाइनली, थोड़ा सा चलिए आगे बढ़ते हैं, 69 में चलते हैं। कहता है निम्नलिखित में कौन सा देश दक्षेस का सदस्य नहीं है? तो चीन जो है आपका दक्षेस का सदस्य नहीं है, बाकी भारत, मालदीव, भूटान, बांग्लादेश जितने भी पड़ोसी देश हैं भारत के, ये सभी सदस्य हैं, बाकी चीन नहीं है। नेक्स्ट है सीमांत गांधी के नाम से किन्हें जाना जाता है? काफी इजी क्वेश्चन है एकदम से, ये जो है ना लॉलीपॉप जो बच्चे खाते हैं ना, बस वही है। खान अब्दुल गफ्फार खान जो है कि आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है केंद्र में जनता पार्टी किस वर्ष सत्ता में आई थी? तो ये जनता पार्टी तो 1977 में आई थी, और ये जिस समय आए थे ना तो इन्होंने इस समय कांग्रेस जो था क्या हो रही थी, टाटा फिश। नेक्स्ट है भारत देश विभाजन से कौन से प्रांत प्रभावित हुए थे? पंजाब और बंगाल जो है अधिक प्रभावित हुए थे, ये आपको ध्यान में रखना। ओके, नेक्स्ट है किसने कहा भारत विविधता में एकता का देश है? ये हमारे कहने वाले थे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का कथन था ये। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो ये मुख्यालय आपका न्यूयॉर्क में। ये सब क्वेश्चंस में कुछ जानी नहीं है, याद रखना। नेक्स्ट है मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है, इसका कार्य होता है छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो उसका ये कार्यकाल होता है। ओके, नेक्स्ट है, कांग्रेस के विभाजन कब हुआ था? कांग्रेस के विभाजन उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। याद रखिएगा इस, इसमें और इसमें कंफ्यूजन रहता है, इस कंफ्यूजन को मैं दूर कर देना चाहता हूँ, क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ में जो है ना, मतलब स्टार्टिंग पीरियड था, क्या था, स्टार्ट था। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ S T A R T, starting था विभाजन का, और उनहत्तर में आते आते ये पूर्ण रूप से क्या हो चुके थे, बिखर चुके थे। भारत में दल बदल विरोधी कानून संबंधित कानून जो है कब बनाया गया था, ये पूछा गया था। ये अपन हमारा जो है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में बनाया गया था, अठहत्तर का। नेक्स्ट, नेक्स्ट अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने की थी? ये हमारे थे बी आर आम्बेडकर महोदय थे। अस्सी में कहता मुक्त व्यापार का अर्थ क्या है? तो देखिए ये सभी हो जाएंगे, राइट आंसर डी हो जाएगा। फिर भी आप लोग अगर कमेंट भी कर सकते हैं अगर किसी प्रकार का सस्पिशन हो तो। भारत को परमाणु शक्ति संपन्न, ये देखिए ना, ये जो है ना क्वेश्चंस, इसमें जो है हमको काफी डाउट है, क्योंकि आपको पता है कि परमाणु भारत ने जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में ही स्टार्टिंग कर चुका था, यानी कि उन्नीस सौ चौहत्तर में ही ये क्या किए थे, परमाणु का जो है परीक्षण किए थे। ओके, अब ये उन्नीस सौ चौहत्तर में कर चुके थे, तो इसमें चौहत्तर तो ऑप्शन है ही नहीं। आप लोग कमेंट करेंगे और बताएंगे कि ये इनका जो है क्या एक्चुअली जो ये क्या सही होगा। ओके, आप लोग को खुद से बताना है और प्रूफ के साथ बताना है कि इसमें से कौन सा होगा, क्योंकि जिस समय इन्होंने परीक्षण किया तो उसी समय तो ये संपन्न देश की श्रेणी में आ गया था। नेक्स्ट है, गांधीवादी समाजवाद की स्थापना करने में किस दल का प्रमुख उद्देश्य है? तो ये जनता पार्टी थी जिन्होंने गांधीवादी समाजवाद को लेकर आगे चलने का काम इन्होंने किया था। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सतहत्तर में भारतीय जनसंघ का विलय किस पार्टी में हुआ था? तो देखिए जन भारतीय जनसंघ का विलय की जहां तक की बात है, ये हुआ था आपका जनता पार्टी में। ओके, नेक्स्ट है, संविधान के अनुसार पिछड़े वर्ग की पहचान का मुख्य आधार क्या था? ये था आपका सी, सामाजिक और शैक्षणिक स्थिति हो जाएगी। नेक्स्ट है, ये क्या हो रहा है, वन सेकेंड, चलिए, उल्फा जो है आतंकवादी संगठन है, ये उल्फा जो हमारे भारत के ही है, आपको घबराना नहीं है, ज्यादा कहीं और का है। नेक्स्ट है, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? एम एस स्वामीनाथन थे, आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है, भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया था, कब किया गया था? ये उन्नीस सौ छिहत्तर में में बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, भारतीय किसान यूनियन की स्थापना किस राज्य में हुई थी? ये आपका पंजाब में हुआ था।
नेक्स्ट है, तारी विरोधी आंदोलन कहाँ हुआ था? तारी विरोधी आंदोलन आंध्र प्रदेश में हुआ था। ये सब काफी इजी क्वेश्चन है। उन्नीस सौ इक्यावन में कांग्रेस से अलग होकर आचार्य कृपलानी ने किस पार्टी की स्थापना की थी? देखिए आचार्य कृपलानी ने जो किया था यह प्रजा सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना किया था, इसलिए राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन एक संवैधानिक संस्था नहीं है? तो संवैधानिक संस्था नहीं है तो ये आपका नीति आयोग हो जाएगा, यही इसके संवैधानिक संस्था के नहीं थे। ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इक्यानवे के बाद बिरानवे में कहता है भारतीय विदेश नीति के प्रमुख लक्ष्यों के संबंध में निम्न में से कौन सही है? नस्लीय, देखिए क्या है विदेश नीति, ये भी तो सही है, ये भी सही है और ये भी सही, यानी कि सभी का सही सही हो जाएगा। डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। तिरानवे में चलते हैं, भारतीय विदेश नीति के निर्माता के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए पहले विदेश मंत्री थे हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू ही, इसीलिए इसे ही विदेशी नीति के निर्माता भी कहा गया है। नेक्स्ट है, जस्टिस पार्टी किस राज्य से संबंध पार्टी है? देखिए जस्टिस पार्टी जो ये मद्रास से संबंधित है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका चौरानवे का डी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, उन्नीस सौ चौहत्तर के बिहार आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? तो ये छात्र आंदोलन के नाम से बिहार में इसको जाना जाता था, याद रखना है। ओके, नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम की स्थापना किसने की थी? सी अन्नादुरई ने किया था। बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्षेत्रीय असंतुलन के फलस्वरूप किस राज्य का गठन हुआ था? तो ये नागालैंड मिजोरम दोनों का हुआ था, इसलिए जो है आपका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नर्मदा नदी घाटी प्रभावित होने वाला राज्य कौन है? मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र और गुजरात है। नेक्स्ट है, भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू की गई थी? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में लागू की गई थी। नेक्स्ट देखिए लास्ट क्वेश्चन है, मंडल आयोग के अध्यक्ष कौन थे? ये आपके बीपी मंडल थे, इसलिए आपको राइट आंसर ये क्या हो जाएगा, इसका सी हो जाएगा। ये देखिए आगे आपका मैं दिखा देता हूँ लघु उत्तरीय प्रश्न शीत युद्ध से आपका आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। दल बदल का क्या अर्थ है, पंचशील, काफी इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन से कोई हार्ड नहीं है, आपके सिलेबस के अनुसार है, आपके बुक्स के है और आपको बुक को काफी ध्यान से पढ़ने होंगे। ये देख सकते हैं, दीर्घ भी है, दीर्घ भी काफी इजी क्वेश्चन है। ओके, तो आज का मैं वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें, और अगर वीडियो में सॉरी इस वीडियो को आप देख रहे हैं और न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को ओके करना ना भूलें।